नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyiq में। आज हम लोग इंटरनेशनल relations की एक चर्चा करेंगे। इंडिया के बारे में डिस्कशन नहीं है, लेकिन हम एक सवाल उठाएँगे japan के बारे में। आप यहाँ पे सवाल देख सकते हो, एशियन निके रिव्यू का ये आर्टिकल है, can Japan really trust America? ये सवाल हम लोग उठाएँगे। अब ये आर्टिकल काफी जरूरी है पॉलिटिकल साइंस पर्सपेक्टिव से। It is written by Brahma Chellaney, he is a realist scholar. Realist scholar मतलब इसका जवाब मैं आपको अभी बता दूँगा कि सिंपली सेज नो। लेकिन हम लोग यहाँ पे एक विश्लेषण करेंगे कि क्यों japan को कुछ इनसिक्योरिटी हो रही है, why Japan is feeling insecure with respect to United States of America. तो हम लोग कुछ फैक्टर्स की बात करेंगे जिसकी वजह से japan थोड़ा सा इनसिक्योर फील कर रहा है, और आगे चल के हम लोग एक फोरकास्ट लगा सकते हैं कि japan और भी ज्यादा मिलिटराइजेशन में लगेगा और भी ज्यादा आत्मनिर्भर होने की कोशिश करेगा। तो इन सब सवालों के जवाब जानते हैं, वो जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए studyiq पर। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं, you can follow on this particular ID. और अगर आप UPSC Civil Services Examination की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी स्टेट पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, तो here is a list of state PSC courses that we are running. Just go to studyiq dot com या फिर डाउनलोड करें हमारा ऐप गूगल प्ले स्टोर से to know more about these programs. चलिए सबसे पहले जानते हैं japan के इतिहास के बारे में, japan की मिलिट्री हिस्ट्री के बारे में, और क्यों we are raising a question कि can Japan trust America, इसको अंडरस्टैंड करते हैं। देखिए, जापानीज डिपेंडेंस बहुत ज्यादा है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के ऊपर, ये हम जानते हैं। अब ये क्यों, थोड़ा सा इतिहास अगर हम लोग जानेंगे। देखिए, विश्व युद्ध टू में क्या हुआ था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हुआ क्या था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक तरफ थे एक्सिस पावर्स। अब एक्सिस पावर्स एक ग्रुप था अग्रेसिव कंट्रीज का, एक तरफ था जर्मनी, इटली और पैसिफिक साइड में आपको japan मिलेगा, और दूसरी तरफ एलाइड कंट्रीज थे यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स और कंपनी यूनाइटेड स्टेट्स और दूसरे लिबरल कंट्रीज जैसे कि फ्रांस, ब्रिटेन मिलकर उन्होंने एक्सिस पावर्स को हराया। और एक्सिस पावर्स को हराने के बाद आप जानते हो कि अगस्त 1945 में दो अणु बम गिराए गए japan के ऊपर, हिरोशिमा और नागासाकी में। अब इसके बाद japan तो हार ही गया था, ज-, japan को ऑक्यूपाई कर लिया गया by the allied forces. Predominantly मैं कह सकता हूँ कि यूनाइटेड स्टेट्स के बहुत ज्यादा सोल्जर्स थे यहाँ पे। और आपने अगर पर्ल हार्बर इंसिडेंट के बारे में सुना है तो japan काफी अग्रेसिव पहले हुआ था यूनाइटेड स्टेट्स के ऊपर। उस पर्ल हार्बर इंसिडेंट के बाद ही यूनाइटेड स्टेट्स इन्वॉल्व हुआ वर्ल्ड वॉर टू में, और उसके बाद उन्होंने japan को हराया और japan की, japan को ऑक्यूपाई कर लिया बेसिकली 1945 से 51 तक। यहाँ पे बहुत सारे यूएस सोल्जर्स ऑलरेडी स्टेशन थे। अब धीरे-धीरे ये ऑक्यूपेशन खत्म हुई, 1952 में ऑक्यूपेशन खत्म हुई। japan का खुद का एक संविधान आया, उस संविधान में बहुत सारे आर्टिकल्स है जहां पे japan को मिलिटराइज नहीं होना है ये कहा गया। अब क्यों? क्योंकि it was an Axis power, तो इट वाज क्वाइट लॉजिकल कि कभी भी अग्रेसिव हो सकते हैं, इसीलिए इनके ऊपर कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए, कुछ कंस्ट्रेंट्स लगाए जिसके तहत उनकी मिलिट्री लिमिटेड की गई, उनकी आर्म्स एंड एम्यूनिशंस लिमिटेड की गई। 1952 में एक सिक्योरिटी ट्रीटी साइन की गई यूनाइटेड स्टेट्स और japan के बीच।
अब बेसिकली हुआ क्या, japan एक प्रोटेक्टोरेट बन गया यूनाइटेड स्टेट्स का, यानी कि अगर japan के ऊपर कुछ खतरा आएगा आगे चल के तो यूनाइटेड स्टेट्स japan को बचाएगा, ये इस ट्रीटी में लिखा गया। ऑल्दो थोड़ी सी यूनिलैटरल ट्रीटी थी 1952 में, 1960 में इसको री साइन किया गया, बस नाम बदला गया, treaty of mutual cooperation and security between US and Japan. अब इसके तहत भी यूएस बचाने आएगा japan को अगर कोई उसके ऊपर खतरा आएगा तो। japan अपनी खुद की लिमिटेड आर्मी मिलिट्री मेंटेन करेगा, बट उसको मिलिटराइजेशन करने से उसके ऊपर रोक लगा दी गई। अब इसका मतलब क्या हुआ, US would be predominantly responsible for Japanese security. और अगर हम लोग आज भी बात करें, अभी 2021 की भी बात करें, तो यूनाइटेड स्टेट्स के बहुत सारे ट्रूप्स japan में है। ये कहा जाता है कि यूनाइटेड स्टेट्स के 54,000 मिलिट्री पर्सोनल ऑलरेडी स्टेशन है japan में, 80 से भी ज्यादा यूएस मिलिट्री फैसिलिटीज है जापानीज सॉइल में। japan की प्रोटेक्शन के लिए यस, बट पूरे पैसिफिक की प्रोटेक्शन के लिए भी वहां पे तैनात है ऑलरेडी। अब इन सब चीजों का मतलब क्या हुआ कि Japan is basically protectorate, protectorate of United States of America. लेकिन पिछले कुछ सालों से, स्पेशली मैं कहूंगा पिछले एक दशक से ये धीरे-धीरे बदल रहा है और हम लोग देखते आ रहे हैं कि Japan is upgrading its military slowly and steadily. हम लोगों ने हाल ही में एक चर्चा भी की थी study iq पर, आपने इसको देखा होगा, Japan to deploy missiles near the Senkaku islands, और इन सेनकाकू आइलैंड्स के ऊपर विवाद चल रहा है japan और चाइना का, ये हम लोग जानते हैं। अब सवाल ये उठता है कि japan अपग्रेड कर रहा है अपनी मिलिट्री, ये क्यों? और अगर ये अपग्रेड कर रहा है तो यूएस क्यों कुछ नहीं कह रहा है? देखिए, ये यूएस के हित में भी है क्योंकि यूएस एक स्टेप बैक ले चुका है ग्लोबल ऑर्डर से, स्पेशली ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप जब राष्ट्रपति थे तब उन्होंने एक ग्लोबल ऑर्डर से स्टेप बैक जरूर लिया था, बहुत सी जगहों से अपनी मिलिट्री वापस उन्होंने ली थी। उनका ये आर्गुमेंट था कि why only United States should contribute towards the world safety, दूसरों को भी अपना योगदान देना चाहिए। और जहां तक हम लोग अगली सरकार की बात करें, जो बाइडन की सरकार भी कुछ इसी स्टेप पे जा रही है। हम लोग अफगानिस्तान का उदाहरण दे सकते हैं, हम लोग इराक का उदाहरण दे सकते हैं, हम लोग बहुत सी जगहों का उदाहरण जरूर दे सकते हैं जहां पे यूनाइटेड स्टेट्स धीरे-धीरे स्टेप बैक कर रहा है। अब इसी के चलते Japan is feeling insecure. अब इनसिक्योर क्यों फील कर रहा है? देखिए, मैं कहूंगा ट्वेंटियथ सेंचुरी में तो उतना ज्यादा खतरा कुछ था नहीं, क्योंकि एक तरफ यूनाइटेड स्टेट्स सबसे बड़ा पावर था। इनफैक्ट जब japan जो था लिबरल कंट्रीज में सेकेंड बेसिकली ग्रोइंग इकोनॉमी थी, ग्रोइंग पावर भी था, और Japan was a protectorate of USA itself. लेकिन ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में चाइना एक बहुत बड़ा कॉम्पिटिटर बन चुका है यूनाइटेड स्टेट्स का। अब इसी के चलते Japan is feeling very very insecure. अब देखिए, चाइना की जो मिलिट्री स्पेंडिंग है वो japan से 4 गुना बड़ी है। अगर आप शेयर साइज देखें चाइना का, चाइनीज इकोनॉमी बहुत बड़ी इकोनॉमी है, चाइनीज पॉपुलेशन बहुत बड़ी है। japan को अगर उसके साथ कंपेयर करें, japan की पॉपुलेशन इज मियर 8.7% ऑफ चाइना। इनफैक्ट वो काफी एजिंग पॉपुलेशन भी है। तो इसीलिए Japan is feeling insecure with respect to China.
और सबसे बड़ी चीज अगर हम लोग बात करें चाइना की अग्रेसिवनेस के बारे में, पिछले 20 से 30 सालों में चाइना काफी अग्रेसिव बन चुका है। हम लोगों ने साउथ चाइना सी के ऊपर बहुत सारी चर्चा की है, ईस्ट चाइना सी के ऊपर भी हम लोगों ने बात की है रिगार्डिंग द सेनकाकू और दी डीआईयू आइलैंड्स। तो चाइना के चलते japan काफी इनसिक्योर फील जरूर कर रहा है, लेकिन एक बहुत बड़ा प्रश्न ये रह जाता है, कैन यूएसए हेल्प हियर? इसका जवाब बहुत हद तक नो होगा, क्योंकि अगर हम लोग पिछले 10 साल की पॉलिसीज को देखें, चाइना काफी ज्यादा अग्रेसिव हो रहा है और United States is not able to regulate Chinese behaviour. हम लोग देख रहे हैं चाइना अपनी अग्रेसिव स्टांस को मेंटेन किया हुआ है साउथ चाइना सी में, USA alone is not able to counter it. और specially with respect to Japan, जहां पे सेनकाकू आइलैंड्स का भी विवाद चल रहा है, वहां पे japan को भी ये लग रहा है कि United States alone can not safeguard it from China. अब इसी के चलते मिलिट्री स्पेंडिंग भी बहुत ज्यादा हो रही है, इसी के चलते मिलिटराइजेशन बहुत ज्यादा हो रहा है japan में, और USA is not stopping this also. इसके अलावा एक और उदाहरण भी है जिसकी वजह से japan की इनसिक्योरिटी बढ़ रही है। जिस तरह से यूनाइटेड स्टेट्स ने फिलीपींस को इग्नोर किया 2012 में, अगर हम लोग बात करें, देखिए जिस तरह की ट्रीटी है, ऑल्दो आप यहां पे मुझसे आर्ग्यू ये कर सकते हो कि सर फिलीपींस और japan की बराबरी नहीं हो सकती, लेकिन दोनों भी पार्टनर है, यूनाइटेड स्टेट्स के दोनों भी पार्टनर है, दोनों के साथ उनकी म्यूचुअल डिफेंस ट्रीटी है। हम लोगों ने japan के साथ देखी, फिलीपींस के साथ भी उनकी एक म्यूचुअल डिफेंस ट्रीटी है। लेकिन क्या हुआ फिलीपींस के साथ 2012 में, जब चाइना ने अपनी 9 डैश जो लाइन है उनके, उसके तहत उन्होंने कहा कि पूरा साउथ चाइना सी मेरा है, स्कारबोरो शोल के ऊपर उन्होंने, अ, काफी अग्रेसिवनेस दिखाई, उसको ऑलमोस्ट कैप्चर किया। इसके चलते Philippines went to the permanent court of arbitration, Philippines के हित में वो डिसीजन भी आया, लेकिन उसको चाइना ने नकार दिया। अब इस पूरे इंसिडेंट में यूनाइटेड स्टेट्स ने क्या किया? यूनाइटेड स्टेट्स ने कुछ भी नहीं किया। Their response was very lukewarm. Although अगर हम लोग बात करें पिछले साल डोनाल्ड ट्रंप ने एक स्टेटमेंट जरूर जारी किया था, उन्होंने कहा था कि फिलीपींस के ऊपर कोई खतरा आएगा तो हम जल्द से जल्द उसकी सेफ्टी के लिए आएंगे। जो बाइडन ने भी इस साल वही रीइटरेट किया है, लेकिन इन प्रिंसिपल वो हो रहा है क्या? The answer would be no. अब इस इंसिडेंट के चलते भी Japan would be very very insecure कि जो फिलीपींस के साथ हुआ वो japan के साथ भी हो सकता है आगे चल के। United States may renege on this particular treaty. इसके अलावा जिस तरह से यूनाइटेड स्टेट्स का रवैया रहा है over the other global issues, आपने ये तो देखा ही होगा, जो बाइडन ने ऑलमोस्ट सरेंडर कर दिया to Vladimir Putin over the Nord Stream 2, यानी कि जो डील चल रही थी रशिया और जर्मनी के बीच ओवर द नॉर्ड स्ट्रीम 2, इसके ऊपर हम लोगों ने चर्चा की है। वहां पे बाइडन हैज नाउ एक्सीडेड। इसके अलावा बाइडन की हैंडलिंग जो है अफगानिस्तान के ऊपर, ये काफी चर्चा का विषय बन चुका है। इसके ऊपर बहुत सारी आलोचना भी आई। इनफैक्ट ब्रह्मा चेलानी की अगर हम लोग बात करें, जिन्होंने आर्टिकल लिखा है, वो क्लियरली कहते हैं the Afghanistan policy of United States is utter failure. इसी की वजह से हम लोग देख सकते हैं कि अफगानिस्तान में Taliban is continuously gaining, gaining ground, city के बाद सिटीज फॉल हो रही है और बहुत ही जल्द एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि काबुल के ऊपर भी तालिबान का कब्जा हो सकता है। इसके अलावा जिस तरह से उन्होंने इराक से बाहर आने की बात की, इराक से अभी कॉम्बैट रोल यूनाइटेड स्टेट्स से खत्म हो रहा है, साथ ही साथ जिस तरह से उन्होंने क्यूबा को हैंडल किया हुआ है, इन सब चीज़ों के चलते एक ऑब्जर्वेशन जरूर हम लोग देख सकते हैं कि United States is working for its own national interest और उस नेशनल इंटरेस्ट के लिए वो किसी की भी बलि चढ़ा सकते हैं। अब सवाल ये उठता है, क्या japan की बलि चढ़ा सकते हैं? अब इसी के चलते Japan is very very insecure. अब आने वाले समय में क्या हो सकता है, क्या हम लोग अंदेशा लगा सकते हैं? देखिए, एक की ऑब्स्टेकल है japan अपनी जो मिलिट्री बिल्ड कर रहा है उसमें की ऑब्स्टेकल क्या है, उनका जो संविधान है वही एक की ऑब्स्टेकल है जिसको यूनाइटेड स्टेट्स ने इंपोज किया था। लेकिन अभी हम लोग देख रहे हैं कि japan धीरे-धीरे मिलिटराइज कर रहा है और यूएस भी उसको काफी स्तर तक अलाउ कर रहा है, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स को पता है कि मैं अकेले चाइना को काउंटर नहीं कर पा रहा हूं, तो इसीलिए वो एक ग्रुप बना रहे हैं, जैसे कि क्वाड हो गया, क्वाड में भी japan है, तो ये हित में है, japan के भी हित में है और यूएस के भी हित में है कि japan खुद मिलिटराइज हो जाए और खुद आत्मनिर्भर बने। लेकिन ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्ट्रिक्शंस है ये बहुत हद तक उनकी मिलिट्री पावर को लिमिट कर रहा है। तो आने वाले दिनों में हम लोग ये अंदेशा लगा सकते हैं कि जापानीज कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स आ सकते हैं और इन जापानीज कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स को समर्थन भी मिलेगा यूनाइटेड स्टेट्स का, इनफैक्ट एनकरेज करेगा यूनाइटेड स्टेट्स, क्योंकि japan अगर मिलिटरीली आत्मनिर्भर बनेगा तो यूएस के ऊपर काफी लोड कम होगा, तो it can counter China on its own. लेकिन एक बहुत बड़ा सवाल हमारे सामने ये रह जाता है कि किस तरह के कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स आएंगे, किस हद तक japan मिलिटराइज होगा। अब किस हद तक, मैं किस सेंस में पूछ रहा हूं, आपने अभी तक अंदेशा लगा लिया होगा, I am talking from the N sense, यानी कि nuclear sense. Will United States allow Japan to become nuclear? ये एक बहुत बड़ा प्रश्न रह जाएगा। तो इसके ऊपर डेवलपमेंट अगर कुछ आएगी तो we will keep an eye on this continuously और जल्द से लाएंगे आपके लिए study iq के ऊपर। That is it right now from my side. Thank you for watching. जय हिंद।